Redmi Note 4 लाँच हो चुका है और इन दिनों सभी इसकी बाते कर रही हैं। इस वीडियो में बहुत कम समय में हम आपको बताएंगे इसकी खास बाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लुक्स। मेटैलिक डिजाइन से लेस ये फोन पहली नजर में काफी पतला नजर आता है। साथी पीछे की और फिंगर प्रिंट सेंसर और कैमरे की प्लेस्मेंट और नीचे दिये गए स्पीकर ग्रिल्स भी मानो इसे आईफोन जैसा लुक देते हैं। वहीं वाइट फ्रेंट के साथ गोल बैक और ब्लैक फ्रेंट के साथ सिल्बर और ब्लैक बैक इन तीन कलर्स के आप्शन दिये गए हैं। डिस्प्ले की बात करें तो साथे 5 इंच की स्क्रीन में फुल एच्डी 2.5D कर्वड ग्लास दिया गया है जो सामने तो क्लियर और क्रिस्पी लगता ही है साथ ही कोनों और बगल से भी साफ साफ दिखता है। अब बात कैमरे की डेट्मी नोट 4 में 13 मेगा पिक्सल का बैक कैमरा है जिसमें LED फ्लैश, आटो फोकस और 77 डिग्री वाइड एंगल जैसे फीचर्स दिये गए हैं तो वहीं 5 मेगा पिक्सल के फ्रेंट कैमरे में 85 डिग्री वाइड एंगल लेंस दिया गया है। जी भर के वीडियोज, मूवीज देख सकते हैं और गेम्स खेल सकते हैं। मेमरी की बात करें तो 32 और 64 GB के तीनो वेरियंस में माइक्रो एच्डी कार्ड की जरिए इसे 128 GB तक बढ़ाया जा सकता है। वहीं स्पीड और पर्फॉर्मेंस की दिशा में Redmi Note 4 में Snapdragon 625 प्रोसेसर के साथ ग्रैफिक्स के लिए Adreno 506 GPU दिया गया है। उधर SIM Card Department में Redmi Note 4 में Hybrid SIM Slot दिया गया है। मतलब आप चाहें तो दूसरे SIM Slot को SD Card के लिए यूज़ कर सकते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम पर नजर डालें तो ये फोन Android 6.0.1 Marshmallow पर बेज़्ड MIUI 8 पर चलता है। वहीं Redmi Note 4 का वजन सिर्फ 175 ग्राम है। ये फोन 23 जन्वरी 2017 से Flipkart और Mi Company की वेबसाइट Mi.com से खरीदा जा सकता है। If you like this video, please share it and subscribe this channel that is news you can use for more updates in Hindi. Thank you.